हलो दोस्तों मैं ऐसे स्वाई आपका भाई गाइस आज हम दिखाने वाले हैं कि गाउं में जो छोटे मोटे खेती करते हैं हम लोग जो अपने घर के खाने के लिए खेती करते हैं उसमें हमने आलू लगा दिया लेसल लगा दिया इसके बाद भाई हम यहाँ पर यानि पोटे करने के लिए रहता है तो फिर हम चलो आपको दिखाते हैं चुकंदर यह रखा हूं मैं सामने बहुत छोटा सा है पैकेट में थोड़ा सा है तरीबन 50 से 60 पीस होगा यानि एक देड़ किलोमीटर और एक खेती इतनी है इतने खेती में डालना है तो मैं यही दिखाना चाहता हूं कि चुकंदर की खेती में किस तरीके से लगा रहा हूं और गाउं में जो छोटी मटी खेती लोग करते उसके लिए ही बीडियो बना रहा हूं दोस्तों अभी हम इस सारी घास से निकालेंगे फिर यह खेत रेडी होगा तो घास निकालते हैं है विए को फानल्डा दस मिनट की मेर्नथ में खेत रेडी ये खेerd रेडी हो गया अब इसमें हम लगाएंगे गुच्ची जो ऐसे लाइन कर खाचते हैं उसको ऑम बोलते हैं विच्ची आप किया बोलते हो आपके सवर में क्या बोला जाता है आपके काम हमें क्या बोला ज अब हमारी गुच्ची हो गई अब हम इसमें बोएंगे चुकंदर चुकंदर लेते हैं का गया यार ऐसा कहीं नहों मैं इसको छीट छाड़ दूँ बच गया मित्टी मिक्स हो गई इसी तरह हम खेत में इसको लगा देते हैं और इसकी एक-और बीदी है दोस्तों इसे आप पैरा बीदी से बोओ hierarchy सकते हैं जिसे चीट कर बोओया जाता है ऐसे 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 लाइन से शीड़ दिया और इसके बाद बस कुदार से इसको डब दिया तो इस तरीके से भी बोह जाता है लेकिन हम दूसरे तरीके से बोह रहे हैं और इस पर मिट्टी चड़ा देंगे वाला इसका फूल प्रोसेस बस सेम ऐसी तरह से मैं सारा बोह दूंगा तो ए आपको दिखाता हूँ पूरा बोहने के बाद मिलता हूँ चुकंदर की वीज इतनी कम थी ना कि बस सिर्फ फाइप लाइन मैं इधर डाला और इसके बाद यहां से लेके यहां से लेके यहां तक में खतम हो गया अब हमने लिया था 5 रुपे का मूली और आपको दिखाता ह है क्योंकि खेट खाली हो जाएगा तो फिर अच्छा नहीं लगेगा तो इसमें यह डालेंगा हम सेम प्रोसेस इसका भी है जैसे एक एक लाइए एक वान कि वान करके की बोराओं मैं इसको इसके फेट मिटी में डाल रहा हूं तब यह बढ़ा हो तो इसके अंदर फंड़ लगेगा और अच्छा से लगेगा अगर मैं इसको ऐसे शिट दे रहा हूं तो यह तो ऊक्त जाएगा लेकिन यह अच्छे से क्या होता है मूली मोटी पाएगी अच्छा नहीं हो पाएगा इसके वजह से मैं इसको वान वन करके लाइन करके वो रहा हूं तो चलो सेम प्रोसेस इसका भी है जैसे हमने बीट बॉया वैसे मूली वो रहा हूं ठीक है तो अभी इसको बोकर फिर निकलते बार सब कुछ बो दिया अब हमने इधर खे अगर इसमें मैं धनिया बो दूँगा तो इतना में क्या होने वाला है कर दिन हीजह homo चाटने के बाद फिर फिर से ऊख